So hey you what is up guys, तो कैसे हैं आप लोग। सो गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे हम ptet 2022 4 year integrated course वाले जितने भी स्टूडेंट थे, B A B Ed, B S C B Ed वाले, तो जिन्होंने लास्ट काउंसलिंग हुई थी उनकी, ठीक है, तो लास्ट काउंसलिंग की जो लिस्ट है वो जारी हो चुकी है, आप लोगों को पता है। तो किस तरीके से आपको allotment letter निकालना है, किस तरीके से आपको अपना उस लिस्ट में आपका नाम देखना है, तो ये सारे प्रोसेस के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। साथ में जिनको कॉलेज मिल चुका है उनको और आगे क्या करना है, क्या-क्या स्टेप रहने वाले हैं, इन सब के बारे में पूरी डिटेल में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो भाई वीडियो को बिना किसी स्किप के एंड तक देखना और साथ में चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको देखने के लिए जो click B A B Ed 4 year वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेना, देख लो सिंपली, ठीक है। उसके बाद में आपको सिंपली नीचे आ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए होंगे, ठीक है, एक तो बी ए बी एड वाला सेक्शन में और एक बी एस सी बी एड वाला सेक्शन, ठीक है। यदि मा-, आप बी ए बी एड वाले स्टूडेंट हो तो ऊपर वाले में, बी एस सी बी एड वाले हो तो नीचे वाले में, ठीक है। अब मान लो आप बी एस सी बी एड वाले स्टूडेंट हो, ठीक है, तो आपको यहाँ पर क्या करना क्या है, ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, प्रिंट allotment letter. तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हो तो एक ये खुल के आ जाएगी, ठीक है। College reporting process is now over, ये कुछ तो ये B S C B Ed वाले में कुछ गड़बड़ी चल रहा है, तब तक अपन बी ए बी एड वाले स्टूडेंटों के लिए देख लेते हैं। जैसे ही प्रिंट allotment letter पर आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर फिल करना है और काउंसलिंग आईडी, उसके बाद में आपकी डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, उसके बाद में आपको सिलेक्ट पेमेंट ऑप्शन। अब पेमेंट ऑप्शन में देख सकते हो आप दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, एक तो ई मित्र चालान, एक ऑनलाइन आईसीआई चालान। तो आपको ऑनलाइन आईसीआई चालान वगैरह सेलेक्ट करके अपनी डिटेल वगैरह भर के सिंपली आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब लॉगिन पर जैसे ही क्लिक कर देते हो तो जिन भी विद्यार्थियों ने काउंसलिंग करवाई थी, अब मान लो जिन विद्यार्थियों को कॉलेज मिल चुका है तो आपको सिंपली ये लिख के आ जाएगा you have allotted this college एवं कॉलेज का वर्णन आ जाएगा, ठीक है, ऐसा है। अब जिनको कॉलेज नहीं मिली है तो उसको साफ-साफ लिखा आ जाएगा कि you have not allotted college, ठीक है, दिस राउंड, ऐसा कुछ आ जाएगा, ठीक है। ये तो रहा, ठीक है। अब मान लो जिन विद्यार्थियों को मिल चुकी है, अब उनको आगे क्या करना है, तो देख सकते हो आप स्क्रीन पर ये हो गई है आपकी 13 तारीख, यानी कि 14, आज 14 तारीख हो चुकी है। तो आज से ही 14 से 16 तारीख तक आप जो अपनी 22,000 फीस है, ठीक है, 22,000 फीस कॉलेज में जा, अ, कॉलेज की जो फीस होती है आपकी B S C B Ed, B A B Ed की, तो वो आपको जमा करानी है सिंपली, ठीक है, 22,000। और उसके बाद में आपको 17 तक आप जो कॉलेज में जाके रिपोर्टिंग करा सकते हो, ठीक है। ये फीस वगैरह, allotment letter, मतलब जो भी रहता है आपका प्रिंट वगैरह, तो ये सब ओरिजिनल लेके और एक एक फोटोकॉपी लेके आपको अपने कॉलेज वगैरह में चले जाना है, रिपोर्टिंग वगैरह करा देनी है, ठीक है। यदि आप रिपोर्टिंग नहीं कराते हो तो आपका एडमिशन इस स्थिति में कैंसिल मान लिया जाता है, ठीक है, और वो 22,000 भी शायद कभी कभार रिफंड नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये सब प्रोसेस था आपके 4 ईयर वालों का, ये लास्ट राउंड है। अब इसके बाद में मेरे हिसाब से अब कोई भी लिस्ट नहीं जारी होगी 4 साल वालों के लिए, B A B Ed, B S C B Ed वालों के लिए। और ये बी एस सी बी एड वालों का जो भी काम चल रहा है, ठीक है, ये जल्दी सही हो जाएगा, हम बता देंगे आपको जैसे ही होता है। और तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ptet से रिलेटेड समस्त प्रकार के वीडियो आपको इसी चैनल के माध्यम से देखने को मिल जाएंगे।